दावा पेश करने वाले हैं। Raj Bhavan पहुंच चुके हैं Nitish Kumar और तेजस्वी यादव। जेडी और बीजेपी के बीच ये गठबंधन टूटा, पांच साल बाद फिर से ये गठबंधन टूट गया है। Nitish Kumar राज्यपाल फागू चौहान के पास पहुंचे, अपना इस्तीफा दिया और अब एक बार फिर से तस्वीर आ गई है जहां राज्यपाल से मुलाकात करने के लिए वो पहुंचे हैं ताकि सरकार को बनाने का दावा पेश किया जा सके। और ये देखिए आप, एक के बाद एक Nitish Kumar की आठवीं शपथ होगी। किसी का साथ लिया हो या किसी को उन्होंने टाटा बाय बाय कर दिया हो, शपथ Nitish Kumar ने ली है, चाहे वो साल दो हज़ार रहा हो, चाहे चाहे वो दो हज़ार पाँच हो, चाहे वो दो हज़ार दस हो, चाहे दो हज़ार पंद्रह हो या दो हज़ार सत्रह या दो हज़ार बीस, ये आठवीं मर्तबा शपथ Nitish Kumar की होने वाली है। और लाइव तस्वीरें भी आप लगातार देख रहे हैं जहां Nitish Kumar एक ही गाड़ी में मौजूद थे। तेजस्वी यादव, प्रेम रंजन पटेल बिहार बीजेपी के प्रवक्ता हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जरा उनका रुख करते हैं। आठवीं बार शपथ लेंगे Nitish Kumar. प्रकाश मेरे सहयोगी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जरा उनका रुख कर लेते हैं। प्रकाश, कनेक्शन में थोड़ी दिक्कत है, लेकिन क्या आप देख पा रहे हैं एक ही गाड़ी में मौजूद तेजस्वी यादव और और उनके साथ Nitish Kumar?
यादव पीछे थे और सामने में ललन सिंह बैठे हुए थे। अब ये तस्वीरें
होगा, कौन साथ बैठेगा, कौन पीछे सक्रिय होगा। हालांकि पीछे जीतन राम मांझी और तमाम कांग्रेस के नेता वो भी,
मांझी और तमाम कांग्रेस के नेता
क्योंकि दोनों एक दूसरे को देखना नहीं चाहते थे। दरअसल हुआ ये कि दोनों के वोट बैंक पे सेंधमारी हो रही थी।
ना, एक सेकंड रोक रही हूं आपको, मैं कह रही हूं कनेक्शन की कुछ दिक्कत है। निधिश्री भी हमारे साथ मौजूद है। जेडीयू के पैंतालीस, आरजेडी के उनासी, कांग्रेस के उन्नीस, बाकी तमाम बीस, कुल मिलाकर हो जाता है एक सौ तिरसठ का आंकड़ा। बहुमत के लिए एक सौ बाईस चाहिए। ये एक बड़ा गठबंधन तैयार होता साफ तौर पर नजर आ रहा है। सीधा रुख निधिश्री का करेंगे। निधिश्री, एक ही गाड़ी में चाचा भतीजे सवार थे।
जी बिल्कुल रोबिका, देखिए बहुमत का आंकड़ा पहले से ही महागठबंधन अब जो नया बना है उनके पास है और यही वजह है कि ज्यादा वक्त नहीं लगा होगा आंकड़ों की तैयारी करने में। और आज की जो सबसे बड़ी तस्वीर है, पहली तस्वीर आई जब Raj Bhavan से Nitish Kumar निकले, साथ में ललन सिंह थे और सीधा राबड़ी आवास गए, दोनों एक ही गाड़ी में मौजूद थे। और दूसरी तस्वीर अभी नजर आई जब Raj Bhavan के लिए आए हैं तेजस्वी यादव, पीछे बैठे थे एक ही गाड़ी में और ठीक बगल में चाचा यानी Nitish Kumar बैठे थे और आगे को ड्राइविंग सीट पर ललन सिंह बैठे थे। ललन सिंह को आज की तारीख में चाणक्य कहा जा सकता है क्योंकि जिस तरीके से मुखर होकर ललन सिंह ने आ, Nitish Kumar के फेवर में जो बातें कही और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया था उन्होंने, तो आज की तारीख में ये तस्वीर सबसे अहम हो जाती है। और जो गाड़ियों का काफिला गया है, जो जाने वाले अंदर नेता है, उनमें एक तो विजय चौधरी हैं और इसके अलावा श्रवण कुमार थे, जीतन राम जी, जो कि आज उन्होंने कुछ ही देर पहले कहा है वो Nitish Kumar का समर्थन देंगे, उनको विश्वास
हम्म मनोज्ञा लोहिवाल भी हमारे साथ बनी हुई। नीतिश्री, आप ये कह रहे हैं चाचा भतीजा और साथ में आगे चाणक्य, वो जो है रथ को आगे की दिशा देते हुए नजर आ रहे थे और ये दोनों।
क्या भीड़ है, समर्थक अब घोड़ा गाड़ी पे ही पहुंच गए हैं यहाँ पर।
बिना चालू Bihar ना हो। दस लाख लोग को रोजगार मिलेगा और चाचा भतीजा जिंदाबाद।
गाड़ी को तो पुलिस उठा के वहां ले जा रही।
रोड पे लग गए मोदी तो गरीबों को सहारा ले लिए हैं,
गरीबों की होगी,
एकदम गरीबों की होगी।
और आज के लिए सबसे बड़ा तेजस्वी यादव गए अंदर अपना दावा।
मनोज्ञा लोहिवाल वहां से लोगों से बातचीत करते हुए, और वहां देखिए तादाद में आरजेडी और जेडीयू के समर्थक पहुंच रहे हैं और उनका ये कहना है, लालू यादव की बेटी ने राजलक्ष्मी जो है उन्होंने ट्वीट किया है, चाणक्य मतलब Bihar. ये लालू प्रसाद यादव की बेटी राजलक्ष्मी का ट्वीट है। हम चाणक्य शब्द का जिक्र कर ही रहे थे और हमारे साथ बीजेपी के प्रवक्ता यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे एक रिएक्शन लेना बनता है क्योंकि कल तक जो वेट एंड वॉच की स्थिति में थे, आज ये कह रहे हैं कि हालात बहुत खराब हैं और जनता के साथ धोखा हुआ है। प्रेम रंजन पटेल साहब,
जी, ये बिहार की जनता के साथ धोखा है। जब दो हज़ार बीस में हम लोग Nitish Kumar को नेता बनाकर करके चुनाव लड़ रहे थे, उसमें बिहार की जनता ने विश्वास किया था नरेंद्र मोदी पर और नरेंद्र मोदी जी के बातों पर और जनमत देने का काम किया था। सीटें Nitish Kumar जी की पार्टी को कम आई थी, वो मुख्यमंत्री बनने से इनकार कर दिए थे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने कहा कि हमने वायदा किया है बिहार की जनता के साथ, उसके साथ हम धोखा नहीं होने देंगे, इसलिए आप ही के नेतृत्व में सरकार बनेगी। हमने नीतीश जी के नेतृत्व में सरकार बनाई और वो सरकार बहुत ही बेहतर तरीके से चल रही थी, विकास की पटरी आगे बिहार की बढ़ रही थी, लेकिन Nitish कुमार जी ने जनता के साथ विश्वासघात किया है।
अच्छा प्रेम जी, प्रेम जी सुनिए, वो कह रहे हैं आप लोग आप लोगों को गठबंधन धर्म मनाने नहीं आता है, आपको रिश्ता रखने नहीं आता है। अभी आपने सुना होगा राजीव रंजन जी कह रहे थे आपके साथी रुकते नहीं आपके साथ, आरोप लगा रहे हैं वो आप पर।
जी नहीं, हम नहीं हम तो लगातार रिश्ता रखे हैं। आप ये बताइए कि Nitish Kumar जी कब कब गठबंधन को तोड़े हैं और हमारे साथ ही नहीं, जिनके साथ गए उनके साथ भी गठबंधन तोड़े। जब सत्रह में आरजेडी से अलग हुए थे तो कुछ मुद्दे वो उठाए थे, उन मुद्दों पर निराकरण तो आज तक नहीं हुआ है। फिर आज जो ऐसे वहीं चले गए। आ, हमारे साथ तेरह में गठबंधन तोड़े थे, आज भी गठबंधन वही तोड़े हैं, हमने कभी गठबंधन नहीं तोड़ा है। तो यह साबित हो जाता है कि Nitish Kumar ही दल बदल करने के माहिर व्यक्ति हैं, वही गठबंधन को तोड़ते हैं, जिसके साथ रहते हैं उसके साथ भी धोखा करते हैं और जनता के साथ भी धोखा करते हैं।
मैं आपको ये बता दूं कि आप यहाँ पर धोखे की बात कर रहे हैं, लेकिन गदगद पूरा गठबंधन इस वक्त, या ये कहिए जो महागठबंधन एक बार फिर से बिहार में बन रहा है, और उसमें सबसे ज्यादा खुशी अगर किसी को हो रही है तो बिहार में एनडीए टूटने पर कांग्रेस को।
एबीपी News आपको रखे आगे।